ऑल राइट दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं फिर। हम्म, ये जब तक कि जैसा कि हम लास्ट टाइम बात कर रहे थे तो क्लाइंट ने ये सारे इंस्पिरेशन दिए थे और मैंने सारे इंस्पिरेशन को इकट्ठा कर लिया है। बेसिकली मैं आपको सबको बारी बारी से दिखाता हूँ और अब आपको पैटर्न भी देखना होगा इन सब में। जैसे फॉर एग्जांपल इसने क्लाइंट ने इसमें बोला था ये सेक्शन अच्छा लगता है, ये एफ ए क्यू का, फिर मैं इसमें क्लाइंट को ये क्लीन डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया था। एंड अगर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे तो क्लाइंट ने देखो क्या बोला, love the use of font graphic, तो फॉन्ट ग्राफिक इसको पसंद है। And then rounded, this site uses rounded corners. So एक चीज़ अगर आप देखोगे तो ये राउंडेड कॉर्नर की बात कर रहा है और फॉन्ट की बात कर रहा है, इसको ये पसंद आया इस डिज़ाइन में। फिर <clears throat> सिमिलरली इस डिज़ाइन में भी uh, इसको राउंडेड कॉर्नर पसंद आया और वाइट साइड पसंद आया। और फिर उसके बाद ये सब सेक्शन से कुछ जो इसको पसंद आए और इसमें इसको लेआउट वगैरह पसंद आया। सो ये इसने लिखा है कि वैल्यू प्रोपोजिशन अच्छे से लिखा है, stay connected where you travel as at affordable rate, तो ये सब इसने लिखा है। अब जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है, जो मतलब सबसे ज़्यादा गलती करते हैं बिगनर डिज़ाइनर, वो ये है कि सो <clears throat> वो ना काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं इन सब चीज़ों को लेके कि आ, मतलब कैसा लुक एंड फील लेना है या किस टाइप का हमें अब डिज़ाइन में स्टार्टिंग करना है। तो बेसिकली आपको ना अलग से कुछ नहीं करना, जो भी है क्लाइंट की बातों से उठाना है। अगर आप खुद से करना चलेंगे ना तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होगी और फिर उस कन्फ्यूजन की वजह से आप वो पूरे डिज़ाइन को ही छोड़ देंगे। एक्सक्यूज़ मी। सो बेसिकली मैं अब बताता हूँ कि कैसे आप उसके जो बातें हैं क्लाइंट ने कही हैं उसमें आप पैटर्न ढूंढ सकते हो। फॉर एग्जांपल चलिए मैं दिखाता हूँ कैसे। तो exactly no one but this step, खैर इसमें तो उसको पसंद था, इसमें इसको क्लाइंट को एफ ए क्यू पसंद है। अगर इस डिज़ाइन की बात की जाए तो अगर इस डिज़ाइन को आप आराम से देखेंगे स्कैन करके तो आप एक चीज़ नोटिस करेंगे, या फिर कभी भी आपको इंस्पिरेशन देख रहे हैं क्लाइंट का दिया हो तो आप उसमें ना कुछ चीज़ें आपको देखनी होती है। वो होता है एक तो colour basically, so let me write it down. आपको कलर देखना है और लेआउट देखना है, स्पेसिंग देखनी है और टाइपोग्राफी देखनी है। तो आ, ये कॉमन चीज़ है, आप देख तो और भी चीज़ें सकते हैं, बट ये बहुत कॉमन सी चीज़ है जो मैं देखता हूँ डिज़ाइन में। तो इस डिज़ाइन में इसको कलर, क्लाइंट को अगर देखा जाए तो उसमें कलर इसको पसंद आया जो है ग्रेडियंट लुक, तो आप ग्रेडियंट लुक इसको बोल सकते हैं। और उसके बाद जो पसंद आया उसको क्या है वो राउंडेड कॉर्नर। देखिए अब क्लाइंट ने यहाँ पे भले ही राउंडेड कॉर्नर कहा है, ये जो राउंडेड कॉर्नर है ये एरिया, बट आपको सिर्फ उसके वर्ड्स पे नहीं जाना, आपको थोड़ा सा और डीप में जाना है और उसके वर्ड्स की मीनिंग जाननी है कि उस वो कहना की चाह रहा है मतलब वो राउंडेड कॉर्नर को अच्छा क्यों बोल रहा है। बेसिकली अगर आप अगर आपने डीप में डिज़ाइन पढ़ा होगा तो आपको ये ज़ाहिर सी बात है, ये बात पता होगी कि जो नॉर्मल जो ऐसे रेक्टेंगल होते हैं जिसमें कोई कॉर्नर नहीं होता, वो ज़्यादातर प्रोफेशनल या फिर उसमें डिज़ाइन में आता है जिसको स्ट्रॉन्ग वॉइस होती है जिन डिज़ाइनों की। बट जिसकी, जिसका कॉर्नर रेडियस कम होता है, मतलब करीब चार के टाइप चार या आठ होता है ये सब वाला। सो बेसिकली इस टाइप की जो डिज़ाइंस है इसमें क्या होता है कि ये बहुत नॉर्मल, ये नॉर्मल लुक देने के लिए होता है। बट जिसका राउंडेड कॉर्नर होता है कम्प्लीटली, वो वाले जो डिज़ाइंस होते हैं, ये डिज़ाइंस क्या होते हैं, ये थोड़ा सा प्लेफुल लुक देना चाहते हैं और फ्रेंडली लुक देना चाहते हैं। तो अगर आप इस, इन बातों पे ध्यान जाए तो आप एक चीज़ फाइंड कर सकते हैं कि क्लाइंट ने क्या कहा है। क्लाइंट की बातों से हमें लग रहा है कि ये फ्रेंडली लुक चाहिए इसको थोड़ा सा। उसके बाद फिर इसने यहाँ पे साफ साफ बोल भी दिया था कि love the use of font and gradient. तो ग्रेडियंट और फॉन्ट को अगर ये इस पूरे डिज़ाइन को अगर ये फॉन्ट में देखा जाए तो लेट्स एनालाइज द फॉन्ट. अगर इसके फॉन्ट को एनालाइज करोगे आप ध्यान से तो देखोगे कि ये जो फॉन्ट है, जैसे इसमें आ, कुछ वर्ड्स हैं, जैसे ई है, ई में देखो कितनी कम स्पेसिंग है और फिर सी में भी कम स्पेसिंग है। तो बेसिकली क्या है कि इसको फॉन्ट भी फ्रेंडली वाला ही चाहिए। अगर इसको फॉन्ट ये वाला पसंद आया तो इट मीन्स कि ये ये जो फॉन्ट है ना, ये बेसिकली फ्रेंडली फॉन्ट है। आ, तो ये फॉन्ट भी फ्रेंडली हो गया और फिर इसने राउंडेड कॉर्नर भी बोला, तो इससे हम थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हैं कि इसको लुक एंड फील में थोड़ा फ्रेंडलीनेस चाहिए। अब उसको ग्रेडियंट पसंद आया तो ग्रेडियंट वाले जो भी डिज़ाइन होते हैं वो ज़्यादातर मॉडर्न डिज़ाइन में आते हैं। अच्छा, तो इसको हम यहाँ पे यहाँ पे मॉडर्न भी लिख लिया। और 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 all rectangle very clean design, तो ठीक है, यहाँ पे हम मॉडर्न और क्लीन तो ये तो एक साथ ही चलते हैं ज़्यादातर, जहाँ पे भी क्लीन होता है ज़्यादातर मॉडर्न ही डिज़ाइन में आते हैं, तो इन दोनों को मैं एक साथ लिख लेता हूँ। और ये गुड ट्रस्ट फीलिंग एंटरप्राइज, तो थोड़ा सा टेकी लुक हो रहा है। फीलिंग एंटरप्राइज का मतलब यहाँ पे एंटरप्राइज की, एंटरप्राइज वर्ड यूज़ का किया जाए तो थोड़ा सा वहाँ पे techie, techie kind of vibe आती है कि वो टेकी लुक देने की कोशिश, मतलब क्लाइंट को टेकी लुक चाहिए। तो इस बातों से हमने ये एनालाइज किया है इस पूरे इसके डिज़ाइन में, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और एक और जो उसने क्लाइंट ने इंस्पिरेशन दिया था वो देखते हैं। तो अब हमने कुछ जो फाइंड किया है इमोशंस। अच्छा, तो इमोशंस हम क्यों पता कर रहे हैं? देखिए, ये जब मैं बताता हूँ, जब मैंने कुछ पॉइंट्स यहाँ पे बात की थी स्ट्रेटजी वाली, तो आपको ना ये ज़रूरी है कि आप स्ट्रेटजी लेवल पे ही सारी चीज़ें फाइंड कर ले, जैसे प्रॉब्लम और सोल्यूशन। तो हमने प्रॉब्लम तो अच्छे से फाइंड कर लिया था कि क्लाइंट की नीड क्या है, उसकी प्रॉब्लम क्या है। अब हम सोल्यूशन पे बात कर रहे हैं। तो बेसिकली ये वाली चीज़ ना आप ऐसे मान के चलिए कि ये वाली चीज़ जो थी स्ट्रेटजी वाली जो चीज़ें थी, ये कंप्लीट हो चुकी है। हमने ऑलमोस्ट स्ट्रेटजी कंप्लीट कर ली है, ये कंप्लीटेड हो चुका है क्योंकि हमने प्रॉब्लम और सोल्यूशन दोनों फाइंड कर लिया था। उसके बाद फाइनल डील वाली जो चीज़ है ये ये आपको तब यूज़ करना होता है जब आप क्लाइंट से वन एंड वन बात कर रहे हो। तो उसमें क्या है कि जब आपने स्ट्रेटजी फाइंड कर ली तब आपको कई बार ना क्या होता है कि हमें पता नहीं रहता कि क्लाइंट को कितने पेज की वेबसाइट चाहिए, तो वो सब वो सब यहाँ पे बात होती है। स्ट्रेटजी होने के बाद फाइनल डील में कॉन्ट्रैक्ट साइन वगैरह होता है, तो ये वाला स्टेज होता है जब क्लाइंट से वन एंड वन बात होती है डायरेक्टली। बट अभी हम कॉन्टेस्ट कर रहे हैं तो हम इस वाले स्टेज पर हम जाएंगे नहीं। तो अभी जो चल रहा है स्टेज वो ये वाला है, बेसिकली वो ये वाला है कि डिज़ाइन एक्सप्लोरेशन, वायर फ्रेम और मूड बोर्ड। तो अब क्या है कि मान लीजिए आपने प्रॉब्लम समझ लिया, अब आपको सोल्यूशन भी बनाना तो है, सिर्फ सोल्यूशन समझ के काम थोड़ी ना होगा, क्लाइंट को वेबसाइट डिज़ाइन बना के दिखाना भी है। तो उसके लिए अभी हम क्या कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि हम ना हम ये पता करने की कोशिश करेंगे क्लाइंट को किस टाइप का लुक एंड फील चाहिए, तभी हम उसको बना के दे पाएंगे। तो उसने जो जो इंस्पिरेशन दिया है हम उससे पता करने की कोशिश करेंगे कि उसको किस टाइप का लुक चाहिए। तो I hope कि आप मैं मतलब ये समझ पाए होंगे आप कि ये मैं क्यों बता रहा हूँ क्लाइंट की बातों से ये पता करना कि किस टाइप का उसको इमोशंस चाहिए, क्योंकि अभी हम मूड बोर्ड बना रहे हैं। मूड बोर्ड में ये बहुत ज़रूरी है कि हम ये जान पाए कि क्लाइंट को किस टाइप का इमोशंस चाहिए। तो अभी क्या है, अभी क्लाइंट की क्लाइंट ने जो डिज़ाइन दिए हम उसी के डिज़ाइन से हम इंस्पिरेशन इकट्ठा कर रहे हैं और हम ये इमोशंस इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद जब इस इससे हमारा हो जाएगा, उसके बाद हम अपने डिज़ाइंस लेके आएंगे जो इन्हीं लुक के लुक और फील के देते हों, इन्हीं इसी टाइप का लुक एंड फील देते हों। फिर हम सारे को एक साथ कंपाइल करेंगे and then we will start to create a kind of a design. और हम वायर फ्रेम भी बनाएंगे, तो वायर फ्रेम I think मैंने पहले से बना लिया टाइम बचाने के लिए। तो बढ़ते हैं आगे इस वाले डिज़ाइन पे। देखिए इस वाले डिज़ाइन में भी क्लाइंट ने बोला है कि love the white side, basically white side in the sense कि ये जो डिज़ाइन में आप देखेंगे ये जो वाइट स्पेस है, तो इस स्पेस से आप जाहिर सी बात है बहुत ईजिली आप बता सकते हैं कि क्लाइंट को क्लीन डिज़ाइन चाहिए। तो ये हमने पहले यहाँ लिख लिया था क्लीन डिज़ाइन। क्लीन होता है तो ज़्यादातर मॉडर्न भी होता ही है। अब इसमें भी इसने क्लाइंट ने सेम बात की है राउंड कॉर्नर्स। तो राउंड कॉर्नर जहाँ पे भी बात होती है तो यहाँ पे यहाँ पे पूरा राउंड कॉर्नर था तो बेसिकली ज़्यादा फ्रेंडली था। इसमें इसने टाइपोग्राफी को अच्छा नहीं बोला और सिर्फ और सिर्फ राउंड कॉर्नर को अच्छा बोला है। तो अब दो पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है, ये फ्रेंडलीनेस दोनों फ्रेंडली डिज़ाइन है, बट ये ज़्यादा फ्रेंडली है, थोड़ा कम फ्रेंडली है बिकॉज इसमें कॉर्नर रेडियस कम दिया है बटन का। तो अब इससे एक आइडिया ये लगाया जा सकता है कि क्लाइंट को फ्रेंडली तो चाहिए डिज़ाइन, बट ज़्यादा वो वाला भी नहीं चाहिए कि बहुत ज़्यादा प्लेफुल हो, you know like आपने बहुत से डिज़ाइन देखे होंगे जिसमें वो वाला लुक आता है, इलस्ट्रेशन वाला एकदम Kind of you can say like मैं बताता हूँ, जैसे इलस्ट्रेशन वाली या बच्चों की वेबसाइट्स होती है तो वो वाला लुक आता है। सो, उससे हमें अवॉइड करना। और देखो इस वाले में तो क्लाइंट ने साफ साफ मेंशन भी कर दिया है कि लुक्स वेरी क्लीन। तो अगर वो क्लीन बोल रहा है तो इसका मतलब उसको क्लीन चाहिए भी ऑब्वियसली, तभी वो बता रहा है कि ये डिज़ाइन क्लीन है। इसका मतलब वो कुछ कहने की कोशिश कर रहा है कि मेरे को भी क्लीन टाइप का डिज़ाइन चाहिए। तो ये ये हमने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यहाँ से भी यही चीज़ें निकाली इस वाले डिज़ाइन में कि love the phone is design in the mockup. So उसको ये भी पसंद आया कि मॉकअप में फ़ोन है, तो हाँ ये भी हम डिज़ाइन पैटर्न हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद उसको ये पसंद आया कि कैसे मोबाइल के मॉकअप के अंदर हमने ये दिखाया है रियल लाइफ का ऐप और उसका स्क्रीनशॉट, तो ये भी हम कर सकते हैं ऑब्वियसली। उसके बाद फाइनल जो डिज़ाइन है वो ये है कि इसमें इसको वैल्यू प्रोपोजिशन साफ साफ था, क्लियर था एकदम। फिर उसको ये वाला सेक्शन काफ़ी अच्छा लगा। यहाँ पे उसने मेंशन भी कर रखा है कि explains like they also feature all popular countries and allows. So basically यहाँ पे ये इसको ये सेक्शन अच्छा लगा। उसके बाद फिर ये इलस्ट्रेशन इसको अच्छे लगे, क्लीन इलस्ट्रेशन। अच्छा, तो अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे I like the cartoon based graphics. तो बेसिकली इसको कार्टून बेस्ड ग्राफिक्स ज़्यादा पसंद है, तो ओबियसली इलस्ट्रेशन ज़्यादातर कार्टून बेस्ड ही होते हैं। तो इससे ये भी चीज़ हम एक बार हाईलाइट कर लेते हैं कि इलस्ट्रेशन में इसको कार्टून बेस्ड चीज़ें अच्छी लग रही है। तो अब अब देखिए ये था जितना भी क्लाइंट का दिया हो और हमने सारा इकट्ठा कर लिया है। और अब हम थोड़ा सा और मूड बोर्ड बनाते हैं और डीप में जाते हैं। ये तो खैर क्लाइंट का दिया हुआ था और क्लाइंट की बातों से हमने एनालाइज करके हमने ये कुछ जो फील लुक एंड फील निकाला वो ये है, फ्रेंडली, मॉडर्न और क्लीन टेकी। तो मैं एक नया पेज बनाता हूँ, यहाँ पे हम वायर फ्रेम और डिज़ाइन पे काम करेंगे। अभी यहाँ पे हम मूड बोर्ड मूड बोर्ड बना लेते हैं। तो मूड बोर्ड में अब क्लाइंट की बातों से इतना तो पता चल गया कि उसको फ्रेंडली डिज़ाइन चाहिए, मॉडर्न डिज़ाइन चाहिए और क्लीन प्लस टेकी चाहिए। अगर यही client live one and one होता तो आप पूछ सकते थे, बट यहाँ पे हम अपने मन से कर रहे हैं। तो ये चीज़ प्रैक्टिस के साथ आई है, आपको ऐसा नहीं है कि आपको एक बार में ही आ जाएगी। ये धीरे धीरे जब आप कॉन्टेस्ट करेंगे, हारेंगे, उसका जो हारा नया जो विनिंग डिज़ाइन है उसको एनालाइज करेंगे कि अच्छा इसमें ये क्लाइंट ने ये ये बात बोली थी और उसने ये ये चूज़ किया, तो इससे आपके दिमाग में धीरे धीरे पैटर्न बनेगा and then you will able to figure out how to you know find the kind of emotions from the design. So ये डिज़ाइन, ये हमने कुछ इमोशंस उसके फाइंड करे। अब ऐसा ही हम और डिज़ाइन फाइंड करने जा रहे हैं। तो अभी थोड़ा सा और देख लेते हैं, मतलब क्लाइंट ने जो जो बातें कही है इसके आगे बढ़ के एक बार। तो होम पेज का मेन गोल है यूज़र को एजुकेट करना about you SIMs, E SIM के बारे में बेसिकली, और and a country region where you can connect. तो ये ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए गोल होना ना हमारे पास बहुत ज़रूरी है, क्योंकि और ये ये उसी में आता है स्ट्रेटजी में। मैं यहाँ पे आपको सीरीज़ वाइज नहीं दिखा रहा हूँ, मैं बस डिज़ाइन बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, इसलिए मैं उस पर नहीं गया डीप में। बट याद है रिमेंबर कि हमने स्ट्रेटजी की बात की थी, तो स्ट्रेटजी जानना बहुत ज़रूरी है। तो बेसिकली क्लाइंट क्या चाहता है कि जो उसका मतलब जो होम पेज है वहाँ पे वो यूज़र को एजुकेट कर सके, और दूसरा कि जो यूज़र है ना उस वेबसाइट पे चला जाए और ये जान पाए कि आ, मतलब वो ई सिम से कनेक्ट हो सक-, सकता है कि नहीं अपने रीजन में। बेसिकली क्या है कि मान लीजिए मैं इंडिया में हूँ, ठीक है, अब मुझे ये जानना है कि मैं अमेरिका में, मतलब या तो मेरे रीजन में या मैं अमेरिका में जाके अपना ई सिम यूज़ कर पाऊँगा कि नहीं। तो ये, ये दो इम्पॉर्टेंट गोल है बेसिकली। और इनफैक्ट यही अगर रीज़न को आप अगर देखेंगे तो यही रीज़न था क्लाइंट ने यहाँ पे देखो बताया भी था, they also featured all popular countries. So basically ये क्लाइंट ने ये जो बात बोली है ना, ये फीचर्ड कंट्री दिखाने की, ये क्लाइंट ने इसलिए ही बोली है क्योंकि आ, उसको मेन गोल जो है उसका वेबसाइट का यही है कि वो अपने कंट्री के बारे में बताना चाहता है कि हाँ इस कंट्री में, हमारे कंट्री में भी ई सिम अवेलेबल है और अगर तुम इंडिया से अमेरिका में जाते हो तो वहाँ पे भी ई सिम का यूज़ कर सकते हो, because ई सिम हर जगह अवेलेबल नहीं है, कंट्री रीज़न चेक करना पड़ता है। और यही रीज़न है कि क्लाइंट ने बोला है कि उसको ये जो सर्च बार है ये भी पसंद आया। आ, अगर आप देखोगे, let me check how why they should choose Airalo, नहीं यहाँ पे कन, एक मिनट मैं यहाँ देखता हूँ, मैंने आई थिंक पढ़ा तो था टेक्स्ट को। अब showcasing like cartoon based cohesive feel, हाँ देखिए it has a search bar that can allow to search easily. तो देखिए ये सर्च बार भी है। तो बेसिकली क्लाइंट, क्लाइंट ने अपना गोल बहुत क्लियरली बता रहा है, ऐसे कॉन्टेस्ट जल्दी मिलते नहीं है। तो यहाँ पे इसने दो बात बहुत क्लियरली बता दी कि एक तो यूज़र को बताना कि ई सिम होता क्या है, और दूसरा ये जिसको पता है ई सिम के बारे में वो ईजिली सर्च करे कि हाँ मेरे कंट्री में अवेलेबल है भी या नहीं, या जिस जगह मैं जाऊँगा वहाँ अवेलेबल है कि नहीं। तो ये, ये मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हमें निकल के आई जो हमें स्ट्रैटेजी वाले सेक्शन में पता होना चाहिए पहले से, इंस्टेड कि हम इस पे बढ़े। यहाँ पे तो मैं स्टेप बाय स्टेप नहीं बढ़ रहा, यहाँ पे सारा मिक्सअप हो रखा है, बट आपको ये ज़रूरी है कि आप स्टेप बाय स्टेप बढ़े जब क्लाइंट के साथ आप वन एंड वन कर रहे हो। तो आपको जानना ये भी ज़रूरी है कि वेबसाइट क्यों बनाना ही है, तो ये क्यों का रीज़न है कि बेसिकली यूज़र को एजुकेट करना है ई सिम के बारे में और बस, और वो बेसिकली कंट्री के बारे में जान पाए। तो और पढ़ते हैं आप, it should also direct user to download e SIM from the app store. तो दो, दो गोल हो गए, एक तो एजुकेट का था और दूसरा ई सिम के बारे में कनेक्ट का था और दूसरा डाउनलोड द ऐप. ये होम पेज का हम वो लिख रहे हैं गोल। आ, अभी वैसे मेरे को ये चीज़ नहीं करना चाहिए था, मेरे को मूड बोर्ड बनाना चाहिए था जो हमने फाइंड किया, बट अभी क्योंकि यहाँ पे है इस, इसी सी स्टेप में, तो हम इसी के स्टेप से चल रहे हैं 99designs के हिसाब से।
There should be a screenshot of the app to showcase how it works okay ठीक है, ये कर लेंगे हम। ठीक है ओके एफ सेक्शन भी है, सब कुछ है ओके अब हमें what to avoid हमें बचना क्या है क्या क्या नहीं करना डिज़ाइन में हो गया है। ड्रॉप डाउन मेन्यूज नहीं करना। Use screenshot avoid user of stock photos okay इसको तो अवॉइड करना है, इसने साफ साफ बोल दिया ओके और देखते हैं अदर नोट्स में इसने काफ़ी सारी बातें करी हैं तो एक बार क्विकली हम स्कैन कर लेते हैं। Feel free to get creative facelift चाहिए need to be modern current easier to navigate the user और देखिए, वही एजुकेट वाली बात जो बोली थी कि ई सिम के बारे में जानने के लिए we want help this no point of sale on the website the name of game is simplicity obviously क्योंकि देखिए, यहाँ पे भी सिंप्लिसिटी बोला है और इसने इंस्पिरेशन भी सिंप्लिसिटी वाली दी और हमने भी जो यहाँ पे डिज़ाइन लिखा है फ्रेंडली मॉडर्न क्लीन टेकी तो ये सारी चीज़ हमने साफ साफ पहले ही लिख ली थी। तो देखिए, यहाँ पे content provided provide clear concise information तो फोकस क्या है मेन कि हमें कंटेंट प्रोवाइड करना है ई सिम के बारे में लेमैन टर्म में, वही चीज़ें को सिंपली बताना एजुकेट करना यूज़र को ईजिली और इन्फोग्राफिक और स्टूडेंट्स में concept e SIM visual aids should है तो यहाँ पे ये भी हो गया। उसके बाद सिंप्लिसिटी डिज़ाइन सिंपल होना चाहिए, ठीक है। Educational design the page flow to guide user okay comparison content include a section of compare USIMs with traditional SIMs ठीक है, ये सब सोशल प्रूफ ये सब सेक्शंस है बेसिकली वेबसाइट के। तो इस पर ज़्यादा मैं सीरियस नहीं होना because जो भी था स्टडी वो हम जान गए सारा। अब ऐसा मान के चलिए कि हमने स्ट्रेटजी कंप्लीट कर ली है, अब हम मॉडर्न इस पर डिज़ाइन पे कूदते हैं अब, ठीक है। तो ठीक है, ये हमारा डिज़ाइन था। बेसिकली अभी हमने पूरा जो स्टार्टिंग से अभी तक में हमने कवर किया वो सारा यही था कि क्लाइंट के ब्रीफ को समझ रहे थे अभी तक हमने, फिर उसके दिए हुए इंस्पिरेशन को समझा, उसके गोल को समझा कि उसको वेबसाइट क्यों चाहिए, उसके वेबसाइट का गोल क्या है। मतलब क्लाइंट को तो भले ही वेबसाइट रन करने के लिए चाहिए, लेकिन जो उस पर आने वाले लोग हैं उनका क्या गोल होगा, उनके गोल को भी हमने यहाँ पे आई थिंक मैं यहाँ पे एक साथ रख लेता हूँ सारी चीज़ों को। याद होगा आपको तो वो ट्रैवलर थे और उनको मतलब ये बर्डन था ट्रेडिशनल रोमिंग फ़ीस का, और उनको चाहिए क्या था, सोल्यूशन कॉस्ट इफेक्टिव। और जो क्लाइंट है उसको क्या चाहिए, ये डिज़ाइन चाहिए, और और उसका मेन गोल है क्लाइंट का एजुकेट करना यूज़र को अबाउट यूसिम्स। तो होपफुली ये पूरा का पूरा ब्रीफ आपको समझ आ गया है। अब मैं अब अब हम नेक्स्ट स्टार्ट करने वाले हैं कि कैसे अब हम इस ब्रीफ को कन्वर्ट करेंगे एक डिज़ाइन में। अभी तो क्या हम सिर्फ समझ रहे थे, उसको एनालाइज कर रहे थे, उसको स्ट्रेटेजाइज, उसको सिंथेसाइज, सारी चीज़ें कर रहे थे। अब इसको हमें कन्वर्ट करना है एक डिज़ाइन में। तो अब नेक्स्ट में आ, मिलता हूँ मैं आपसे। बाय।